हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel KEYOF SUCCESS में। दोस्तों ये परसेंटेज का पार्ट फोर है, ठीक है। परसेंटेज का पार्ट फोर आज हम बताने वाले हैं, बिल्कुल टाइप वाइज क्वेश्चन बता रहे हैं, ठीक है ना। एक एक करके धीरे धीरे जो है वो क्वेश्चन का लेवल जो है वो थोड़ा बहुत हाई कर रहे हैं, लेकिन उतना भी हाई नहीं जितना कि ssc gd में पूछबे ना करे, ठीक है ना। तो S S C C G L और सी एच एस एल का तैयारी तो कर नहीं रहे हैं, ssc gd की तैयारी कर रहे हैं और क्लास टेन पर है, तो बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन पूछेगा जैसा कि हम अभी बता रहे हैं आप सभी को बोर्ड पे, ठीक है ना। और बहुत सारे यूट्यूब जो, यूट्यूब जो क्लास चला रहे हैं तो बहुत सारे पहले से ही जो है फाउंडेशन बैच चला रहे थे, तो उनको पता भी नहीं था कि जो सिलेबस जो होगा वो चेंज हो जाएगा। किसी को नहीं पता था, हमको भी नहीं पता था, लेकिन हम उस टाइम जो है वो नहीं चला रहे थे, ठीक है। जब ssc gd की जो नोटिफिकेशन आई इसके बाद से जो है वो हम स्टार्ट कर दिए हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो कन्फ्यूजन में थे कि सर सिलेबस जो होगा वो बहुत पैटर्न चेंज हो गया है, तो क्या होगा क्या नहीं होगा, तो इसलिए जो है वो हम भी अपना क्लास जो है वो स्टार्ट कर चुके हैं। तो आपका ये परसेंटेज का चौथा नंबर है, ठीक है ना, परसेंटेज का पार्ट फोर है, ठीक है। कौन सा ये परसेंटेज का पार्ट फोर है वीडियो, ठीक है, परसेंटेज का पार्ट फोर है ये, ठीक है। परसेंटेज का मतलब प्रतिशत होता है, ये तो आप लोग सब जानते होंगे, ठीक है ना। देखो इधर हम क्वेश्चन लगाएंगे, ठीक है, क्वेश्चन लिखेंगे नहीं, क्वेश्चन लिखने पर जो होगा वो बहुत टाइम बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन हम यहाँ पे एडिटिंग के माध्यम से जो है क्वेश्चन इस साइड में रहेगा और सोल्यूशन हम आपको इधर कर देंगे, जैसा कि पिछले वीडियो में आप लोग देखते आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट क्वेश्चन लेकर आते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, यहाँ से जो भी पार्ट थ्री तक जो भी करवाए थे, तो पार्ट फोर, अब ये पार्ट फोर है तो यहाँ से टाइप आपका चेंज होगा, ठीक है ना। अगर जो टाइप वाइज क्वेश्चन बना रहे होंगे तो हम ऐसा तो पढ़ा ही रहे हैं टाइप वाइज, तो जो टाइप वाइज अगर आप नोट्स में बना रहे होंगे तो यहाँ से टाइप आप जो है वो चेंज कर लेना, ठीक है। तो चलो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, किसी गांव की जनसंख्या में छियानवे, किसी गांव की जनसंख्या जो है वो छियानवे सौ है, ठीक है। और सबसे पहली बात की हम जो इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन लेकर आए हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि सर इंग्लिश में भी क्वेश्चन लेकर आइए, तो हम इस बार जो है वो ये चेंज कर दिए, ये बदलाव कर दिए, ठीक है। तो चलिए अब किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि सर वॉइस वाला प्रॉब्लम हो रहा है, तो वॉइस वाला भी सब समाप्त हो गया, अब बोर्ड भी लेकर आ गया, ठीक है ना। बहुत हद तक जो है वो क्वालिटी में सुधार हो गया है, ठीक है। तो देखो किसी गांव की जनसंख्या छियानवे सौ है, ठीक है। यदि पुरुषों की जनसंख्या में आठ प्रतिशत तथा महिलाओं की जनसंख्या में पाँच प्रतिशत वृद्धि हो, तब एक वर्ष बाद जनसंख्या दस हज़ार दो सौ बहत्तर हो जाती है, तो पुरुषों की संख्या जो है वो ज्ञात करो, ठीक है ना। तो जब ऐसा ऐसा आपसे क्वेश्चन पूछे तो एक वर्ष में वृद्धि परसेंट पहले निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। सबसे पहले क्या निकल निकालेंगे, देखो स्टेप वाइज हम बता रहे हैं, एक वर्ष में एक वर्ष में वृद्धि परसेंट, ठीक है ना, कि एक वर्ष में जो होगा वो कितना वृद्धि होगा। तो एक वर्ष में वृद्धि परसेंट निकालने के लिए जितना पहले जनसंख्या था गांव का, ठीक है ना, गांव का टोटल जनसंख्या कितना है छियानवे सौ है, और एक वर्ष बाद कितना हो जा रहा है दस हज़ार दो सौ बहत्तर हो जा रहा है, ठीक है, दस हज़ार दो सौ बहत्तर हो जा रहा है, ठीक है। यहाँ तक में आपको क्वेश्चन उधर लग जाएगा, ठीक है। चलिए इसके नीचे ही हम जस्ट इसके नीचे हम सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। दस हज़ार दो सौ बहत्तर जो है वो क्या है आपका गांव की जनसंख्या एक वर्ष के बाद, और इसके पहले कितना था छियानवे सौ था, ठीक है ना, छियानवे सौ था। इसके बाद जो है वो आठ प्रतिशत तथा महिलाओं में जनसंख्या में पाँच प्रतिशत वृद्धि होती है, ठीक है, छियानवे सौ है और बटा में कितना करेंगे छियानवे सौ गुना में कितना, सौ, ठीक है। इस प्रकार से इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। दस हज़ार दो सौ बहत्तर में से छियानवे सौ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, चार दो छः सौ, छः सौ बहत्तर बटा में छियानवे सौ गुने एक सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। और छियानवे से इसको कितना बार में काट सकते हैं, ठीक है, छियानवे से इसको कितना बार में कटेगा अब ये देख लेते हैं, ठीक है। तो छियानवे से हमको लगता है सात छः बयालीस, नौ सौ तिरसठ और चार चौंसठ, यानी कि सात बार में जो है वो कट जाएगा, ठीक है। यानी कि कितना परसेंट बढ़ रहा है टोटल ऑलराउंड जो है एक परसेंट एक वर्ष में जो वृद्धि हो रहा है वो कितना हो जा रहा है वृद्धि, सात प्रतिशत की जो है वो वृद्धि हो जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कुछ यहाँ पे सेकंड स्टेप आपका, यहाँ पे लिखना है पुरुष और एक साइड क्या लिखना है, महिला हो गया, ठीक है। ये दोनों के मिलाकर जो होगा वो कितना वृद्धि हो रहा है, सात परसेंट की वृद्धि हो रहा है ओवरऑल में, ठीक है ना। तो इसको इस तरह से हम यहाँ पे जो है वो लिखेंगे, ठीक है, तिरछा तिरछी इसको लिखेंगे, ठीक है। पुरुष कितना बढ़ रहा था यहाँ पे, पुरुष में कितना था इंक्रीजिंग, तो देख लेते हैं क्वेश्चन में। पुरुष में जनसंख्या में आठ प्रतिशत पुरुषों की जनसंख्या आठ परसेंट, आठ परसेंट और महिला की जनसंख्या कितना फाइव परसेंट, ठीक है। तो पुरुष की जनसंख्या जो है वो आठ परसेंट और महिला की जनसंख्या कितना है फाइव परसेंट है। तो इसको घटाएंगे, ठीक है ना, इसको हम ये तिरछे तिरछे घटाएंगे तो जब आठ में से सात घटेगा तो एक बचेगा और पाँच में से सात घटेगा, यानी कि सात में से पाँच या फिर पाँच में से सात, तब कितना बचेगा, दो बचेगा। तो इसके सामने क्या है दो और इसके सामने एक है। इसका मतलब यह है कि जब पुरुष दो को बढ़ता है तो महिला के गो बढ़ेगा, एक गो बढ़ेगा, ठीक है। पुरुष जब दो को बढ़ रहा है तो महिला के गो बढ़ेगा, एक गो बढ़ेगा। यहाँ तक आपका जो होगा वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है क्वेश्चन बोल रहा है कि पुरुष की जनसंख्या जो होगा वो कितना होगा, ठीक है। तो आप पुरुष की जनसंख्या निकाल दीजिए, ठीक है ना, पुरुष की पुरुष की जनसंख्या निकाल दीजिए यहाँ से। पुरुष की जनसंख्या कितना है यहाँ पे, पुरुष की जनसंख्या जो है वो दो है, ठीक है ना, तो दो लिख देते हैं। और ये टोटल कितना हो जाएगा, दो प्लस एक कितना हो जाएगा, तीन, और गुना में कितना हो जाएगा यहाँ पे पुरुष की जनसंख्या निकाल रहे तो पुरुष की जनसंख्या में टोटल पहले कितना था, छियानवे सौ था गाँव का आबादी जनसंख्या छियानवे सौ, तो तीन से इसको काट देते तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, यानी कि बत्तीस सौ में बत्तीस दूनी कितना हो जाएगा चौंसठ सौ, यानी कि पुरुष की जनसंख्या कितना था, चौंसठ सौ था, ठीक है। पुरुष की जनसंख्या कितना आ गया, चौंसठ सौ आ गया। आपका पहला ऑप्शन नंबर जो है वो डी, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इतना सारा जो तामझाम है ना, इतना सारा आपको करना नहीं है, हम आपको सिर्फ बताने के लिए, समझाने के लिए हमको इतना लिखना पड़ा, ठीक है। ये पहला क्वेश्चन में हम इतना लिख दिए, जब सेकंड नंबर का क्वेश्चन आएगा तो हम इतना लिखेंगे नहीं, इसलिए आपको इसको स्क्रीनशॉट जिनको लेना है स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम अपने लैंग्वेज में आपको सेकंड नंबर का क्वेश्चन जो है वो सोल्व कराएंगे, ठीक है। तो चलिए इसको जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। देखो अब आते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखो कैसे स्मार्ट तरीके से करना है, क्योंकि 60 मिनट में हमको कितना क्वेश्चन करना है, 80 क्वेश्चन करना है, तो सबको टच लगभग लगभग सबको टच कर देना है, ठीक है। तो चलो सेकंड नंबर क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन पढ़ो, हिंदी वाले हिंदी में पढ़ो और इंग्लिश वाले इंग्लिश में पढ़ो, जैसे जिसको पढ़ना है वैसे पढ़ो, ठीक है ना। दोनों तरह से हमने क्वेश्चन को आपके लिए लेकर आ गया है। अब देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन है कि किसी गांव की जनसंख्या सात हज़ार है, ठीक है। किसी भी गांव का जनसंख्या कितना है, सात हज़ार है। यदि पुरुषों में सात प्रतिशत तथा महिलाओं की जनसंख्या में नौ प्रतिशत वृद्धि हो तब एक वर्ष बाद जनसंख्या सात हज़ार पाँच सौ बावन हो जाती है। तो पुरुषों की संख्या जो है वो आपको ज्ञात करना है, ठीक है। पुरुषों की संख्या ज्ञात करना है, यानी कि एक वर्ष बाद, ये ठीक है, एक वर्ष बाद वाला, यानी कि देखो यहाँ पे डायरेक्ट हम बना रहे हैं सात हज़ार पाँच सौ, सात हज़ार पाँच सौ बाईस है ना जी, सात हज़ार पाँच सौ बाईस है, ठीक है। और इसके पहले जनसंख्या कितना था, सात हज़ार था, ठीक है। बटा में कितना हो जाएगा, सात हज़ार यही वाला आ जाएगा, और गुना में कितना, सौ। चलो सात हज़ार पाँच सौ बाईस में से सात हज़ार घटेगा तो पाँच सौ बाईस बटे सात हज़ार और गुना में कितना हो जाएगा, सौ। दो जीरो से दो जीरो कटेगा सत्तर, यानी कि इसको भी काट दो, कितना से कट जाएगा ये, दो से कटेगा, दो दूनी चार, दो छः बारह, दो एकम दो, दो सौ इकसठ, ये पैंतीस बार में, यानी कि दो सौ इकसठ बटे कितना, दो सौ इकसठ बटे पैंतीस परसेंट जो है वो आपका वृद्धि होगा। अब आगे देखते हैं कि पुरुष में कितना बढ़ रहा है और महिला में कितना बढ़ रहा है, ठीक है। पुरुष में, पुरुष और यहाँ पे महिला, ठीक है। पुरुष में कितना वृद्धि हो रहा है क्वेश्चन के अनुसार, पुरुष में जो है वो सात प्रतिशत तथा महिला में नौ प्रतिशत, सात परसेंट पुरुष में और नौ परसेंट जो है वो महिला में। ओवरऑल जो है वो कितना वृद्धि हो रहा है आपको, दो सौ इकसठ बटे थर्टी फाइव परसेंट जो है सब में वृद्धि हो रहा है टोटल मिला करके, ठीक है ना। तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे और इसको घटाने के बाद में जो है वो हमको यहाँ पे लिखेंगे। तो चलो सात में से इतना को हम घटाते हैं, ठीक है ना। सात माइनस दो सौ इकसठ बटा में कितना, पैंतीस, तो पैंतीस एलसीएम आ जाएगा, पैंतीस सत्ते सात पच्चीस पैंतीस के पाँच, हाथ में दो, सत्या इक्कीस दो बाईस, माइनस में कितना हो जाएगा दो सौ इकसठ, यानी कि दो सौ इकसठ में से पच्चीस को घटा दो, दो सौ इकसठ में से पच्चीस को घटा दो तो कितना आ जाएगा, दो सौ इकसठ में से दो सौ इकसठ में से पच्चीस को घटाएंगे, दो सौ पच्चीस को घटाएंगे तो ग्यारह में से पाँच तब कितना, छः, और चार में से दो तब छब्बीस, ठीक है, कितना आ जाएगा, यानी कि सात में से इतना को घटा रहे हैं तो कितना आ जा रहा है आपका छब्बीस बटा में कितना, पैंतीस, ठीक है, छब्बीस बटा पैंतीस आ गया। किधर, महिला तरफ में छब्बीस बटा पैंतीस आ गया आपका, बिल्कुल ये वाला अभी तक सही है, छब्बीस बटा पैंतीस जो है वो, सॉरी छब्बीस आएगा या फिर सोलह आएगा, ग्यारह में से पाँच तब यहाँ पे दो सौ पैंतीस हो जाएगा, सत्या इक्कीस, इक्कीस बाईस तेईस, दो सौ पैंतीस होगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पे गलती हो गया था, सोलह आएगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कितना आएगा, सोलह आ जाएगा। अब नौ में से हम इतना को घटाते हैं, ठीक है, नौ में से नौ माइनस दो सौ इकसठ बटा में कितना, पैंतीस, ठीक है, इसके नीचे एक है तो यहाँ पे पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस नौ कितना हो जाएगा, नौ पच्चीस पैंतालीस के पाँच हाथ में चार, नौ तीन सत्ताईस और चार इकतीस, तीन सौ पंद्रह माइनस दो सौ इकसठ, तीन सौ पंद्रह में से दो सौ इकसठ को हटाएंगे तो कितना हो जाएगा, चौवन बटे पैंतीस, ठीक है, कितना आ जाएगा आपका fifty four by thirty five, यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी फोर बाई में थर्टी फाइव, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा कि पुरुष की संख्या ज्ञात करो, तो पुरुष की संख्या इधर कितना है, चौवन बटे पैंतीस, तो उस समय उसमें क्या किया रहे, उसमें क्या कर रहे थे हम, इसको मिटा देते पहले, ये रफ हम किए थे इसको मिटा दे रहे हैं, ठीक है। देखो ये आपको पहला स्टेप में क्या करना है, पहला स्टेप में आपको सबका परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज निकल गया। फिर दूसरा स्टेप में क्या करना है, पुरुष और महिला का लिख करके जो आया है उसमें से क्या करेंगे, घटा करके यहाँ पे लिख देंगे तिरछा तिरछी करके, ठीक है ना, क्रॉस मल्टीप्ली क्रॉस इसको घटाना पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पे लिख देंगे। इसके बाद में आपको क्या करना है कि इसका फिर आपको क्या पड़, क्या करना पड़ेगा, पुरुष का है जो चौवन बटे पैंतीस, तो पैंतीस पैंतीस तो कट जाएगा, पैंतीस और पैंतीस क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ये भी कट जाएगा कितना से, ए, चौवन है और वहाँ पे कितना है, सोलह है, तो चार से कटेगा नहीं कटेगा, दो से कट जाएगा, दो से ये सत्ताईस बार में और दो से ये वाला आठ बार में, यानी कि सत्ताईस इधर आ जाएगा, पुरुष तरफ सत्ताईस और महिला तरफ कितना आठ। तो अब इसका पुरुष का निकालते हैं कि पुरुष की जनसंख्या, ठीक है ना, पुरुष की पुरुष की जनसंख्या, यही आपसे पूछा था क्वेश्चन में, पुरुष की जनसंख्या। तो पुरुष का जिसका निकालना है उसको ऊपर और बाटा में टोटल को जोड़ दो, कितना हो जाएगा सत्ताईस और आठ कितना पैंतीस, और गुना में कितना हो जाएगा यहाँ पे पुरुष की जनसंख्या निकाले हैं ना, तो सत्ताईस बटा पैंतीस और गुना में पहले कितना था गाँव की जनसंख्या सात हज़ार था, ठीक है, तो सात हज़ार यहाँ पे लिख देते हैं। तो पैंतीस दूनी सत्ताईस यानी कि दो सौ सत्ताईस दूनी चौवन सौ जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखो चौवन सौ ऑप्शन ऑप्शन में देखो कहाँ पे है चौवन सौ, तो ऑप्शन नंबर सी में जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मात्र तीन स्टेप में आपका जो है वो आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। पहला स्टेप में आपको क्या निकालना पड़ेगा यहाँ पे परसेंटेज, परसेंटेज निकालने के बाद में फिर पुरुष कितना परसेंट बढ़ रहा है और महिला कितना परसेंट जो है वो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में से आपको घटा करके यहाँ पे लिख देना है, घटाने के बाद में जिसका जिससे पूछेगा उसको ऊपर रखना है, पुरुष का जब पूछेगा तो पुरुष वाला जो है वो उसको ऊपर रखेंगे, अगर महिला का पूछता तो महिला वाला को ऊपर रखते हैं, बटा में ये दोनों को ही ऐड करके नीचे लिखते हैं, ठीक है। और फिर गुना में कितना हो जाता है, जितना पहले गांव का जनसंख्या था उतना गुना में हो जाएगा, ठीक है। इतना आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब अगला क्वेश्चन लेकर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपको कुछ इससे बेहतरीन आपको मिल जाएगा देखने के लिए, ठीक है ना। आप लोग सोल्व कर पाइएगा इसको क्वेश्चन को, वीडियो को एक बार रोक करके आप लोग सोल्व कीजिए, ठीक है ना। अपने कॉपी में सोल्व कीजिए, देखिए कि आपका जो है वो कहाँ पे फंस रहे हो, ठीक है। और जहाँ पे फंस रहे हो उसको फिर से एक बार देख लीजिएगा, ठीक है ना। देखो अगला क्वेश्चन है आपका कि किसी गांव की जनसंख्या चौरासी सौ है, ठीक है, किसी गांव की जनसंख्या चौरासी सौ है, यदि पुरुषों की जनसंख्या में नौ प्रतिशत तथा महिलाओं की जनसंख्या में पाँच प्रतिशत वृद्धि हो तब एक वर्ष बाद जनसंख्या आठ हज़ार नौ सौ छत्तीस हो जाती है। तो पुरुषों और महिलाओं की संख्या, पुरुषों और महिलाओं की संख्या में अंतर ज्ञात करना है, ठीक है ना। यहाँ पे देखना पुरुषों और महिला की संख्या में जो है वो अंतर ज्ञात करना है, यानी कि पहले दोनों का निकालना पड़ेगा, पुरुष का और महिला का, इसके बाद में फिर दोनों में से घटा देंगे, ठीक है। तो चलो इसको भी सॉल्व करते हैं। पहला जो हम आपका वो स्टेप बताया था वो आठ हज़ार नौ सौ छत्तीस में से पहले कितना जनसंख्या है इसका चौरासी सौ है, तो माइनस में चौरासी सौ, अब बटा में भी कितना होगा चौरासी सौ और गुना में यहाँ पे सौ हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आठ हज़ार नौ सौ छत्तीस में से इतना घटेगा तो पाँच सौ छत्तीस बटा में कितना चौरासी सौ गुना एक सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। चौरासी से पाँच सौ छत्तीस में डिवाइड करेंगे तो ये कितना बार में कट जाएगा, ये ये चार इक्कीस चौके चौरासी, इक्कीस से चार से इक्कीस बार में, और ये चार से चार एकम चार, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, यानी कि एक सौ चौंतीस बटा में कितना आ जाएगा ये एक सौ चौंतीस बटा इक्कीस परसेंट, ठीक है। इसका परसेंटेज कितना आ गया एक सौ चौंतीस बटा इक्कीस परसेंट इसका परसेंट आ गया। अब देखते हैं कि महिला कितना बढ़ रही है और पुरुष की जनसंख्या जो कितना बढ़ रहा है, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं मेल और यहाँ पे फीमेल, ठीक है, पुरुष और महिला। मेल कितना बढ़ रहा है, मेल की जनसंख्या जो है नौ प्रतिशत, ठीक है, मेल की जनसंख्या नौ प्रतिशत और फीमेल यानी कि महिला की जनसंख्या जो है वो फाइव प्रतिशत जो है वो वृद्धि हो रहा है, ठीक है, फाइव परसेंट जो है वो वृद्धि हो रहा है। और, और ओवरऑल हमको कितना वृद्धि हो रहा है यहाँ पे एक सौ चौंतीस बटे ट्वेंटी वन परसेंट, ठीक है ना, एक सौ चौंतीस बटे इक्कीस परसेंट। तो इसको घटाने पर जो है वह वो कितना आएगा हमको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो इधर हम थोड़ा रफ कर लेते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा इधर।
देखो यहाँ पे नौ माइनस एक सौ चौंतीस बटा में इक्कीस, इक्कीस इक्कीस नौ नौ दूनी अठारह, एक सौ नवासी बट एक सौ चौंतीस घट जाएगा तो कितना हो जाएगा, नौ में से चार तो पाँच, आठ में से तीन तो पाँच, पचपन बटे इक्कीस, ठीक है। पचपन बटे कितना आ जाएगा आपका, पचपन बटे इक्कीस, किधर आएगा, नौ में से ये इसको घटाएं तो इधर आ जाएगा पचपन बटे इक्कीस, और इधर फिर आपको घटाना पड़ेगा पाँच में से एक सौ चौंतीस को, एक सौ चौंतीस बटा इक्कीस, ठीक है। तो इक्कीस पचे एक सौ पाँच, एक सौ पाँच माइनस एक सौ चौंतीस यानी कि कितना हो जाएगा ये उनतीस, उनतीस बटा में इक्कीस, इधर कितना हो जाएगा उनतीस बटा इक्कीस। अब बताओ कि इक्कीस इक्कीस तो कट जाएगा, ये वाला इक्कीस और ये वाला इक्कीस कट जाएगा, तो मेल में कितना बच गया उनतीस और फीमेल में कितना हो गया पचपन हो गया। इसके बाद में थर्ड स्टेप आपका क्या कर रहा था कि थर्ड स्टेप में आपको क्या निकालना है, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि पुरुष और महिला की संख्या को अंतर निकालना है, तो पहले पुरुष वाला निकालते हैं, ठीक है, पुरुष की संख्या, ठीक है, यानी कि मेल की, मेल का संख्या, मेल मतलब पुरुष, ठीक है, मेल का संख्या पहले यहाँ पे निकालते हैं। तो मेल का संख्या निकालते हैं तो जिसका निकालना है उसको ऊपर रखेंगे उनतीस, अब बटा में उनतीस प्लस पचपन, ठीक है, उनतीस प्लस पचपन, नौ पाँच चौदह चार हाथ में एक, पाँच दो सात एक आठ चौरासी, बटा में चौरासी और गुना में कितना हो जाएगा यहाँ पे, जितना जो पहले जनसंख्या था यानी कि चौरासी सौ, चौरासी सौ, एक सौ और यहाँ पे उनतीस गुने सौ यानी कि उनतीस सौ, ठीक है। मेल की संख्या कितना आ गया उनतीस सौ, और यहाँ पे फीमेल का संख्या अब निकालना पड़ेगा। फीमेल का संख्या यहाँ पे निकालने के लिए फीमेल वाला को ऊपर रखेंगे, पचपन ऊपर चला जाएगा बटा में, दोनों को जोड़ेंगे तो चौरासी ही आएगा और गुना में चौरासी सौ, सौ बार में कट जाएगा तो ये कितना आ जाएगा आपका पचपन सौ, ठीक है, पचपन सौ। अब ये दोनों का अंतर पूछ रहा है कि मेल और फीमेल का अंतर कितना है, तो पचपन सौ में से आपको उनतीस सौ घटा देना पड़ेगा, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, पचपन सौ में से पचपन सौ में से उनतीस सौ को आपको घटा देना पड़ेगा, तो जीरो जीरो पंद्रह में से नौ तो छः, चार में से दो तो दो, यानी कि छब्बीस सौ जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। देखिए ऑप्शन नंबर, देखिए ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगर आपसे पूछता है कि मेल का संख्या कितना है तो उनतीस सौ, अगर आपसे पूछता है कि फीमेल का संख्या कितना है तो पचपन सौ, लेकिन आपसे दोनों का अंतर पूछ लिया कि मेल और फीमेल का दोनों का अंतर कितना होगा तो आपको कितना बता देना है छब्बीस सौ, ठीक है। आपके सामने आंसर आपका रेडी है, ठीक है। इसी प्रकार का आपका अगला क्वेश्चन भी आएगा, ठीक है, उसमें भी आपको यही सेम आपको ये ऐसा ही करना पड़ेगा। उसमें भी आपका मेल और फीमेल का जो है वो पुरुष और महिला का अंतर आपसे पूछा है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी पैटर्न का वो भी क्वेश्चन आएगा और उसको जो है आप लोग कोशिश कीजिएगा सॉल्व करने की, ठीक है। जब तक प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा ना तो आपको समझ में नहीं आएगा कि जो आप जो है वो कहाँ पर फंस रहे हैं, ठीक है। जब आप प्रैक्टिस कीजिएगा किसी भी चीज़ को तो जहाँ पे आप फंसिएगा तो वहाँ पे आपको अनुभव होगा कि हाँ मेरा जो है वो हम यहाँ पे फंस रहे हैं, यहाँ पे हमको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। उसको फिर से आप रिपीट कीजिएगा तो वो चीज़ जो है वो क्लियर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। तो ज़रूर आप कॉपी कलम लेकर बैठिएगा जब भी मैथ और रीजनिंग पढ़ने के लिए बैठिएगा तो, ठीक है। और प्रैक्टिस अपना कॉपी पे करते रहिएगा। जैसे हम यहाँ पे क्वेश्चन लगाएं आप लोग का कलम जो है वहाँ पे पेन पे पेपर पे जो चल जाना चाहिए, ठीक है। तो चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, इसको आप लोग थोड़ा सॉल्व करके बताना, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन जो है वो किसी गांव की जनसंख्या जो है वो तीन हज़ार छः सौ बीस है, ठीक है, किसी गांव की संख्या कितना है, तीन हज़ार छः सौ बीस है, तीन हज़ार छः सौ बीस है। यदि पुरुषों की जनसंख्या, यदि पुरुषों की जनसंख्या, यदि पुरुषों की जनसंख्या में पाँच प्रतिशत तथा महिलाओं की जनसंख्या में आठ प्रतिशत वृद्धि हो, तब एक वर्ष बाद जनसंख्या तीन हज़ार आठ सौ चालीस हो जाती है। तो पुरुषों और महिलाओं की संख्या में जो है वो अंतर निकालना है, ठीक है। तो चलो इसको जल्दी से आप लोग सोल्व कर लो, तब तक हम इसमें इंक डाल लेते हैं, ठीक है ना। चलो अब सोल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। देखो ये इस क्वेश्चन को भी वैसा ही सोल्व करेंगे जो पहला स्टेप हम बताए थे। तो पहला स्टेप में क्या बताया था कि जो अब का जनसंख्या यानी कि एक वर्ष बाद का जनसंख्या और जो पहले का जनसंख्या था उसको घटाना है, ठीक है। घटाने के बाद में नीचे में उतना ही जनसंख्या लिखना है जितना पहले गांव की जनसंख्या था। तो कितना था एक वर्ष बाद जो है वो तीन हज़ार आठ सौ चालीस हो जाता है और पहले कितना था तीन हज़ार छः सौ बीस था, ठीक है, तीन हज़ार छः सौ बीस था। और बटा में भी कितना हो जाएगा तीन हज़ार छः सौ बीस हो जाएगा और गुना में यहाँ पे आपको सौ हो जाएगा, ठीक है। तीन हज़ार आठ सौ चालीस में से तीन हज़ार छः सौ बीस घटेगा तो कितना बचेगा आपको दो सौ बीस बचेगा, बटा में तीन हज़ार छः सौ बीस और गुना यहाँ पे एक सौ, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और तीन सौ, दो सौ बीस बटे तीन सौ बासठ यानी कि दो से इसको पाँच बार में काटेंगे और दो से इसको दो एकम दो, दो अट्ठे सोलह और दो एकम दो यानी कि दो सौ बीस बटे कितना हो जाएगा आपका दो सौ बीस बटे एक सौ इक्यासी, ठीक है। दो सौ बीस बटे कितना हो जाएगा एक सौ इक्यासी। अब दो सौ बीस को हम पाँच से गुना करेंगे, अब कटेगा नहीं तो दो सौ बीस को पाँच बाईस पच्चीस एक सौ दस पर एक और जीरो यानी कि ग्यारह सौ बटे एक सौ इक्यासी परसेंट, ठीक है ना। ग्यारह सौ बटे एक सौ इक्यासी परसेंट ओवरऑल ये आपका क्या आ जाएगा, ये परसेंटेज आ गया, ठीक है। अब मेल और फीमेल का यहाँ पे क्या था, मेल और फीमेल, ठीक है, कि मेल कितना इंक्रीज कर रहा है यानी कि पुरुष की जनसंख्या जो है पाँच प्रतिशत तथा महिलाओं की जनसंख्या आठ प्रतिशत। पुरुष कितना है पाँच प्रतिशत और महिला की जनसंख्या आठ प्रतिशत वृद्धि कर रहा है और टोटल वृद्धि कितना है आपका ग्यारह सौ बटे एक सौ इक्यासी परसेंट है, ठीक है ना। तो आपको इसमें से आपको घटाना पड़ेगा, घटाने के बाद यहाँ पे लिखो, इसमें से इसको घटाने के बाद इधर इस साइड में लिखना होगा, ठीक है ना, क्रॉस इसमें लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो पाँच में से हम इतना को घटाएंगे, पाँच माइनस ग्यारह सौ बटा में एक सौ इक्यासी, तो एक सौ इक्यासी हो जाएगा, पाँच आठ पच्चीस चालीस के सोनाथ में चार, पाँच एकम पाँच, ठीक है, सही है, पाँच सौ पाँच ही आएगा, ठीक है ना। अगर कैलकुलेशन में गलत होता होगा तो आप लोग देख लेना थोड़ा सा, ठीक है। गलत आ रहा है क्या, कितना हो जाएगा, एक सौ इक्यासी, पाँच एकम पाँच, पाँच अठे चालीस के सोना हाथ में चार, पाँच का पाँच चार नौ, बहुत बड़ा गलती हो रहा था यहाँ पे। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ग्यारह सौ, तो ग्यारह सौ में से नौ सौ पाँच को घटाएंगे, ग्यारह सौ में से नौ सौ पाँच को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, तीन सौ, सॉरी एक सौ पंचानवे आएगा, ठीक है, एक सौ पंचानवे आपका बच जाएगा। एक सौ पंचानवे बटा में कितना, एक सौ इक्यासी, तो हम पाँच में से इतना घटा रहे थे तो इसको हम इधर लिखेंगे, ठीक है, सॉरी एक सौ पंचानवे है तो एक सौ पंचानवे बटा में एक सौ इक्यासी, और इधर आठ में से ग्यारह सौ, ग्यारह सौ बटा एक सौ इक्यासी को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तो इधर घटाते हैं आठ माइनस ग्यारह सौ बटा में एक सौ इक्यासी को घटाएंगे तो एक सौ इक्यासी, आठ अठी अठी चौंसठ के चार हाथ में छः, आठ का आठ और छः चौदह, चौदह सौ अड़तालीस माइनस ग्यारह सौ, यानी कि कितना हो जाएगा ये तीन सौ अड़तालीस, ठीक है, तीन सौ अड़तालीस बटा एक सौ इक्यासी बचेगा, तीन सौ अड़तालीस बटा में एक सौ इक्यासी बचेगा, एक सौ इक्यासी और एक सौ इक्यासी जो है वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, एक दूसरे से आपस में कट जाएगा, ठीक है। अब इसको काटेंगे तीन से, ठीक है, तीन से कट जाएगा ये, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन छक्का अठारह, तीन छक्का अठारह, तीन पचे पंद्रह, एक सौ सोलह हो जाएगा मेल में, एक सौ सोलह मेल और फीमेल कितना पैंसठ। अब आपको निकालना है दोनों का अंतर, ठीक है, तो पहले मेल का हम संख्या निकालते हैं कि मेल की संख्या, मेल की संख्या कितना होगा, मेल की संख्या जो होगा वो कितना होगा, तो एक सौ सोलह को है मेल, ठीक है, तो एक सौ सोलह ऊपर लिखेंगे और जोड़ के ये दोनों के नीचे लिख देंगे, तो एक सौ सोलह और पैंसठ, एक सौ सोलह और पैंसठ कितना हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह के एक हाथ में एक, छः एक सात एक आठ, एक सौ इक्यासी, तो एक सौ इक्यासी और गुना में कितना हो जाएगा यहाँ पे छत्तीस सौ बीस, छत्तीस सौ बीस, ठीक है, एक सौ सोलह बटा में एक सौ इक्यासी गुना में कितना हो जाएगा छत्तीस सौ बीस। तो चलो इसको काटते हैं, एक सौ इक्यासी से ये वाला दो बार में कट जाएगा, ठीक है, दो बार में बीस बार में कटेगा, और एक सौ सोलह में जब बीस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह के दो हाथ में एक, दो का दो एक तीन, दो दो सौ बत्तीस, यानी कि दो हज़ार तीन सौ बीस आ जाएगा आपका पुरुष की जनसंख्या आ जाएगा, ठीक है, दो हज़ार तीन सौ बीस कितना आ गया पुरुष की जनसंख्या, और फीमेल की जनसंख्या, फीमेल की जनसंख्या जो होगा वो कितना हो जाएगा, तो फीमेल की जनसंख्या पैंसठ बटा में एक सौ इक्यासी गुने तीन हज़ार छः सौ बीस, इसको बीस बार में कटेंगे, पैंसठ दूनी एक सौ तीस यानी तेरह सौ, ठीक है, फीमेल की जनसंख्या कितना आ जाएगा आपका तेरह सौ आ जाएगा। ये दोनों का क्या करना है हमको, अब दोनों का अंतर पूछ रहा है, ठीक है, आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि दोनों का जो अंतर होगा, पुरुष और महिलाओं की संख्या के अंतर ज्ञात करना है, तो तेईस सौ बीस में से, तेईस सौ बीस में से आपको तेरह सौ घटा देना है, तो जीरो दो जीरो एक, यानी कि कितना हो जाएगा यहाँ पे एक हज़ार बीस जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेना, मिला लेना यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही आसान है, जितना इसको ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा उतना ही फास्ट आपका कैलकुलेशन होगा, ठीक है ना। तो आपका कितना हो जाएगा आंसर एक हज़ार बीस। चलो इसी टाइप का एक और क्वेश्चन लेते हैं ताकि आपका जो है वो क्लियर हो जाए, ठीक है। चलो देखो अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन को पढ़ना और थोड़ा क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना, ठीक है।
देखो अगला क्वेश्चन जो है आपका वो लिखा गया कि किसी नगर की जनसंख्या जो है वो बारह हज़ार है, ठीक है। किसी भी नगर का जनसंख्या है वो बारह हज़ार है। यदि पुरुषों की जनसंख्या में छः प्रतिशत वार्षिक वृद्धि होती है तथा महिलाओं की जनसंख्या में आठ प्रतिशत वृद्धि होती है तो वर्ष के अंत में कुल जनसंख्या बारह हज़ार आठ सौ हो जाती है। तो नगर में पुरुषों की संख्या जो है वो ज्ञात करना है। इस बार अंतर नहीं पूछा है, डायरेक्ट पूछा आपके पुरुषों की संख्या जो है वो, वो आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो चलो वही वाला रूल अपनाते हैं, बारह हज़ार आठ सौ माइनस में बारह हज़ार, ठीक है। देखो इसको कितना फास्ट बनाते हैं, बारह हज़ार गुना में कितना यहाँ पे सौ, ठीक है। बारह हज़ार आठ सौ में से बारह हज़ार घटेगा तो आठ सौ हो जाएगा और बटा में कितना बारह हज़ार गुना में एक सौ, दो जीरो से दो जीरो कटेगा और एक जीरो से एक जीरो ये वाला अस्सी बटे बारह, ठीक है। अब अस्सी बटे बारह हो गया तो ये तो कट जाएगा, ये चार तीय बारह और ये चार से बीस बारह, यानी कि कितना हो जाएगा ये बीस बटा तीन परसेंट, ठीक है। बीस बटा में तीन परसेंट ये आपका आ गया, ठीक है। मेल कितना बढ़ रहा है और फीमेल कितना इंक्रीज हो रही है, ठीक है ना, एक वर्ष में, तो मेल कितना छः परसेंट और फीमेल कितना आठ परसेंट, ठीक है, छः परसेंट और फीमेल कितना है आठ परसेंट। टोटल कितना इंक्रीज हो रहा है बीस बटे तीन परसेंट हो रहा है, ठीक है। तो चलिए इसको घटाते हैं और घटाने के बाद जो है वो जल्दी से इसका कैलकुलेशन करते हैं। छः में से बीस बटे तीन को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा तीन छतिया अठारह माइनस बीस, यानी कि कितना हो जाएगा ये दो बटे तीन, ठीक है। इसको यहाँ पे लिखेंगे दो बटे तीन और आठ में से बीस को घटाएंगे, ठीक है, आठ बीस बटे तीन तो चौबीस माइनस बीस बटा में तीन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये चार बटे तीन, तो चार बटा में तीन, तीन से तीन कट जाएगा और ये दो से चार कट जाएगा दो बार में, इधर एक रह जाएगा, ठीक है। तो मेल कितना दो और फीमेल कितना आ गया एक आ गया। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है, फीमेल की जनसंख्या पूछा जा रहा है, ठीक है ना, कितना सॉरी मेल की जनसंख्या यानी कि पुरुषों की जनसंख्या आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो पुरुषों की जनसंख्या निकालने के लिए जिसका जनसंख्या निकालना रहेगा उसको ऊपर लिखेंगे और प्लस में नीचे जोड़ देंगे, तो दो और एक कितना हो जाएगा, ये दो और ये वाला एक कितना हो जाएगा तीन, और गुना में कितना हो जाएगा यहाँ पे बारह हज़ार, बारह हज़ार। इसको काटेंगे तो चार हज़ार बार में कटेगा और चार दूनी आठ हज़ार, यानी कि पुरुषों की जनसंख्या जो है वो कितना आ गया आपका आठ हज़ार। ऑप्शन नंबर देखो, ऑप्शन नंबर जो होगा वो ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कितना आ जाएगा आपका आठ हज़ार आ जाएगा, ठीक है। अब तो ये वाला क्वेश्चन जो होगा आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, क्लियर होगा होगा। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन इस टाइप का जो है वो ये लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है ना, बहुत ही आसान क्वेश्चन है आपको, ठीक है। डायरेक्ट इसमें जो है वो आप दूसरा स्टेप से स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है। एक बार इसको स्क्रीनशॉट ले लेना। चलो अगला क्वेश्चन जो है ये इस टाइप का जो है क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा, फिर अगला टाइप हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि किसी शहर की जनसंख्या आठ हज़ार थी, एक वर्ष में पुरुषों की जनसंख्या में दस प्रतिशत तथा महिला की जनसंख्या में आठ प्रतिशत वृद्धि हुई, लेकिन कुल जनसंख्या में नौ प्रतिशत वृद्धि हुई, ठीक है। कुल जनसंख्या में कितना वृद्धि हुआ, कुल जनसंख्या कुल जनसंख्या में नौ प्रतिशत वृद्धि हुई, ठीक है, नौ प्रतिशत जो है वह वो वृद्धि हुई, ठीक है ना। ये आपके क्वेश्चन में दिया गया है कि कुल जनसंख्या में कितना वृद्धि हुआ, नौ परसेंट जो है वो वृद्धि हुआ, और मेल में कितना और फीमेल में कितना वृद्धि हो रहा है वो भी देख लेते हैं। मेल में यानी कि पुरुषों की जनसंख्या में दस प्रतिशत और महिला की जनसंख्या में आठ प्रतिशत, दस प्रतिशत यहाँ पे और फीमेल में आठ परसेंट है, ठीक है। टोटल की वृद्धि कितना हो रहा है, नौ परसेंट हो रहा है, ठीक है। तो चलो इसको तो अब आसान हो गया अब, ठीक है। बोले थे कि डायरेक्ट जो है वो सेकंड स्टेप से ये लागू होगा, ठीक है। दस में से नौ तब एक और आठ में से नौ तब इधर भी एक, ठीक है। हाँ सही है, दस में से नौ तब एक, अब आठ में से नौ तब इधर भी एक। अब बोल रहा है कि पुरुषों की जनसंख्या निकालो, तो पुरुषों की जनसंख्या कितना है, एक है। तो पुरुषों की जनसंख्या निकालने के लिए क्या बोले थे कि पुरुष वाला ऊपर लिखना है, प्लस में ये दोनों का क्या कर देना है, जोड़ देना है, तो एक एक दो हो जाएगा, गुना में कितना हो जाएगा यहाँ पे नौ परसेंट वृद्धि हुई है ना, यानी एक बटे दो का कितना हो जाएगा ये नौ परसेंट वृद्धि। क्वेश्चन में दिया गया था कि कितना जनसंख्या था पहले, चौरासी सॉरी आठ हज़ार जनसंख्या थी, ठीक है, आठ हज़ार जनसंख्या थी, तो आठ हज़ार यहाँ पे इसको दो बार में कटे, चार हज़ार बार में कटेगा, तो पुरुष की जनसंख्या जो है वो चार हज़ार आपको बढ़ेगी, ठीक है ना। पुरुषों की जनसंख्या कितना हो जाएगा, शहर में पुरुष की संख्या जो है वो चार हज़ार थी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आप जो है वो अब उम्मीद है कि आप लोग सोल्व कर दीजिएगा, ठीक है ना। जब भी ऐसा ऐसा टाइप का क्वेश्चन मिले तो आप बुक में अपने कोई भी बुक में ढूंढिए और ऐसे जब भी जहाँ भी क्वेश्चन मिल जाए तो बस आपको जो है वो बना देना है, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ से टाइप को चेंज करते हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम टाइप चेंज कर रहे हैं, टाइप नंबर आप लिखते चलिएगा, ठीक है ना। यहाँ से क्वेश्चन का जो टाइप है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। देखो इस टाइप का क्वेश्चन है कि एक गांव की जनसंख्या दस प्रतिशत वार्षिक दर से घटती है, ठीक है। एक गांव की जनसंख्या जो है वो दस परसेंट वार्षिक दर से जो है वो घटती है। यदि वर्तमान में यदि वर्तमान में जनसंख्या चार हज़ार हो तो दो वर्ष बाद जो है वो गांव की जनसंख्या क्या होगी, ठीक है। दो वर्ष बाद जो है वो गांव की जनसंख्या आपको क्या होगी, ठीक है। अभी जनसंख्या कितना है वर्तमान में, आपका जनसंख्या कितना है, चार हज़ार है, ठीक है। क्वेश्चन देखना और इधर सोल्यूशन हम आपको कर रहे हैं। वर्तमान में कितना है, चार हज़ार है, ठीक है। और दो वर्ष बाद, ठीक है ना, गांव की जनसंख्या जो है वो पूछा जा रहा है कितना घट रहा है, दस परसेंट वार्षिक दर से, यानी कि एक वर्ष में कितना घट रहा है, दस परसेंट घट रहा है, ठीक है ना। एक वर्ष में कितना घट रहा है, दस परसेंट घट रहा है, तो यानी कि दस परसेंट घट रहा है तो कितना, सौ में से नीचे सौ लिखेंगे, दस परसेंट घटा के ऊपर लिख देंगे नब्बे, ठीक है ना। ये काम कब तक हो रहा है, दो वर्ष तक हो रहा है, ठीक है ना। तो दो बार इसको हम लिखेंगे। अगर एक वर्ष तक बोलता तो केवल हम इतना ही लिखते, इसको हम नहीं लिखते, ठीक है ना। जब दो वर्ष बोल रहा है तो दो लिख दिए, अगर तीन वर्ष बोलता तो फिर एक बार लिख देते, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको जो होगा वो ये इसको सोल्व करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो टोटल जनसंख्या चार हज़ार था और दस परसेंट घट रहा है, तो दस परसेंट घट रहा है तो सौ में से दस को घटा के लिखेंगे। अगर बोलता है कि दस परसेंट वृद्धि हो रहा है तो यहाँ पे कितना हो जाता है, सौ में दस जोड़ देते एक सौ दस होता है, एक सौ दस बटे सौ होता है, ठीक है। अब इसको सोल्व करते हैं, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, एक जीरो से इसको एक जीरो कट देंगे, दस नवा के नब्बे, और अब इसको गुना कर दो, ठीक है। नौ नौ नवा इक्यासी, इक्यासी में चार से तो चार आठ चौके बत्तीस, यानी तीन हज़ार दो सौ चालीस, ठीक है। तीन हज़ार दो सौ चालीस जो होगा आपका आंसर आ गया, ठीक है।
तीन हज़ार दो सौ चालीस ऑप्शन में देख लेना, ऑप्शन नंबर डी जो होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल एक लाइन में इतना छोटा सा में जो है वो इसका आंसर बन, बन जाएगा, ठीक है। चाहे वो कमी का है या फिर वृद्धि का है, ठीक है, कि दस प्रतिशत वार्षिक दर से जो है वो वृद्धि हो रहा है या फिर दस परसेंट वार्षिक दर से वो वृद्धि हो रहा है, ठीक है, या फिर कमी हो रहा है। तो जैसे ही वृद्धि कहेगा तो यहाँ पे दस ऐड कर देंगे, सौ में दस ऐड होगा। जैसे ही अगर कमी बोलेगा तो सौ में से माइनस दस को घटा देंगे, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आपका। अगला क्वेश्चन है कि एक शहर की आबादी जो है वो प्रतिवर्ष चार वर्ष बढ़ जाती है, ठीक है। एक वर्ष में कितना बढ़ जाती है, चार परसेंट जो है वो बढ़ जाती है एक वर्ष में, ठीक है। यदि वर्ष के प्रारंभ में आबादी बारह कितना एक लाख बीस हज़ार हो तो वर्ष के अंत में आबादी क्या होगी, ठीक है। इस बार क्या बोला जा रहा है कि चार, चार प्रतिशत जो है वो बढ़ जा रहा है, ठीक है। तो अभी का जनसंख्या कितना है, एक लाख बीस हज़ार है, ठीक है, एक लाख बीस हज़ार है और चार परसेंट बढ़ जा रहा है, यानी कि एक सौ चार बटे सौ। ये काम कब तक हो रहा है, सिर्फ एक वर्ष तक, ठीक है ना। प्रति वर्ष इसमें टाइम नहीं दिया गया है, तो वर्ष के अंत में यानी कि एक ही वर्ष तक होता है, तो दो जीरो से दो जीरो काट देंगे और बच गया बारह सौ में से बारह सौ को एक सौ चार में हम गुना करेंगे, ठीक है। तो जब बारह सौ को एक सौ चार में आप गुना कीजिएगा तो बारह अड़तालीस, बारह अड़तालीस पर दो जीरो हो जाएगा, यानी कि एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ, ठीक है। एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ जो है वो जनसंख्या गांव का हो जाएगा, ठीक है, एक वर्ष बाद, ठीक है ना। तो देख लो आपका ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ, ऑप्शन नंबर जो है वो आपका सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है। ये ट्रिक आप लोग जो है वो आप ज़रूर अपनाइएगा, ठीक है ना। इस टाइप का क्वेश्चन जहाँ भी देखिएगा, या तो फिर आपको वृद्धि कहेगा, ठीक है, वृद्धि दो ही तरह से पूछेगा, या फिर वृद्धि कहेगा या फिर कमी कहेगा, ठीक है ना, कि वृद्धि इतना परसेंट हो रहा है। तो जैसे ही वृद्धि बोले तो आपको सौ में उतना ऐड कर देना है। जैसा कि अभी इसमें बोला था क्वेश्चन में कि चार परसेंट का वृद्धि हो रहा है तो सौ में हम चार को ऐड कर दिए, ठीक है। जैसे ही अगर चार परसेंट कमी बोलता है तो सौ में से चार को घटाते और यहाँ पे कितना हो जाता है, नाइन्टी सिक्स हो जाता है, ठीक है ना। चलो एक और इसी टाइप का एक और क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन हम लेते हैं कि एक कस्बे की जनसंख्या जो है वो चौंसठ हज़ार है, ठीक है। एक कस्बे की जनसंख्या कितना है, चौंसठ हज़ार है, और प्रतिवर्ष दस प्रतिशत की वार्षिक दर से निरंतर वृद्धि हो तो तीन वर्ष बाद जनसंख्या में वृद्धि कितनी होगी, ठीक है। तो टोटल जनसंख्या यहाँ पे कितना है, तीन वर्ष बाद जो बोला जा रहा है, ठीक है ना। ये जो काम होगा वो कब तक होगा, ये तीन वर्ष तक लगातार चल रही है उसी तरह से। तो चलो इसको भी थोड़ा सोल्व कर लेते हैं, बिल्कुल इसी पैटर्न में ये भी क्वेश्चन है। अभी का जनसंख्या कितना है, ये चौंसठ हज़ार है, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं चौंसठ हज़ार गुना में कितना परसेंट वृद्धि हो रहा है, दस प्रतिशत की दर से निरंतर वृद्धि हो रहा है, ठीक है। दस परसेंट वृद्धि हो रहा है तो एक सौ दस बटे सौ कितना साल तक, तीन साल तक, एक सौ दस बटे सौ, फिर से यहाँ पे एक सौ दस बटे सौ, ठीक है। दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा और यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो ये भी कट जाएगा, एक जीरो दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे ये दो जीरो उड़ जाएगा, और फिर दो जीरो ये वाला काटे थे, ये वाला काटे थे, एक जीरो इसमें भी बचा, ये वाला कट जाएगा, ठीक है। तो सारा का सारा जीरो कट गया, तो ग्यारह का ये एक सौ इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। एक सौ इक्कीस को ग्यारह में गुना करेंगे तो तेरह सौ इकतीस होगा, तेरह सौ इकतीस को जब चौंसठ में गुना करेंगे, तेरह सौ इकतीस को जब चौंसठ में गुना करेंगे तो पचासी एक सौ चौरासी आएगा, ठीक है। पचासी एक सौ चौरासी जो होगा ये आपका आंसर हो जाएगा। देख लो ऑप्शन पे टिक लगाओ, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप का हम जो है तीसरा क्वेश्चन था, ठीक है। अगला हम क्वेश्चन जो लेकर आएंगे इसी टाइप का जो चौथा क्वेश्चन होगा वो हम आपको नेक्स्ट क्लास में करवाएंगे, ठीक है ना। आज के लिए बस इतना ही, जितना भी अभी हम बता दिए उतना आप लोग प्रैक्टिस करना, और ये जितना भी हम बता रहे हैं अपने नोट्स से ही बता रहे हैं, ठीक है ना। अपना सारा नोट्स हम रखे हुए हैं, अपना नोट्स से बता रहे हैं। तो इस टाइप का क्वेश्चन हम कल भी लेकर आएंगे, और भी कल ये वाला टाइप का क्वेश्चन करवा देंगे, और फिर दूसरे टाइप का क्वेश्चन लेकर आएंगे, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। तो जो भी अगर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, और एक छोटा सा ज़रूर कमेंट करना नीचे में, ठीक है, और लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। और अगर जो पहली बार देख रहा होगा, सब्सक्राइब नहीं किया होगा चैनल को, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, क्योंकि आने वाले हर वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच पाए, ठीक है। तो गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद।